हेलो स्टूडेंट, यदि आप भी कक्षा नौवीं में स्टडी करें प्यारे बच्चों और आप लोग 28 नवंबर को Social Science यानी सामाजिक विज्ञान का सेकेंड टर्मिनल परीक्षा देने वाले तो बिल्कुल ये 100% ओरिजिनल प्रश्न पत्र लेकर आ चुके हैं, जो कि इस वीडियो में हम पूरा आपको Subjective का आंसर की बताने वाले हैं प्यारे बच्चों। आज का जो एग्जाम होने वाला है बिल्कुल ओरिजिनल प्रश्न पत्र है, आप लोग देख लीजिए एक बार, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सब्जेक्ट कोड जो है 111 है और समय डेढ़ घंटे का रहेगा, पूर्णांक जो रहेगा 50 मार्क्स का रहेगा, ठीक है। तो हम लोग इसका ऑब्जेक्टिव पूरा बता चुके हैं, हम पूरा चलेंगे इसका Subjective क्वेश्चन की ओर बाबू। तो देख सकते हैं खंडबा में यहाँ पर लिखा गया है, खंडबा में 1 से लेकर 10 तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, जो कि 5 प्रश्नों का उत्तर देना है, जिसमें सामाजिक विज्ञान के 5 विषयों से प्रत्येक प्रश्न को उत्तर देना अनिवार्य है, ठीक है। इतिहास में भी आपका जवाब देना है, राजनीतिक विज्ञान में भी आपका जवाब देना है, यानी सभी में जवाब देना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, नाजीवाद क्या था बाबू, लिखना है पर नाजीवाद क्या है, इसका ये जवाब दीजिए, चाहे तो अथवा में ये दीजिए। प्रथम विश्व युद्ध का उत्तरदायी के दो कारण लिखना है, या फिर आपको राजनीतिक शास्त्र में देखना है मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं इसको जवाब दीजिए, या फिर अथवा में लिखा हुआ चौथा नंबर भारतीय संविधान के दो विशेषताओं को लिखना है, या तो फिर इसका आप लोग दे सकते हैं जवाब, ठीक है। अब यहाँ पर अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन आ गया है, बफर स्टॉक से आप क्या समझते हैं, चाहे तो इसका दीजिए, चाहे तो अथवा में सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है, चाहे इसके बारे में लिखिए। अब भूगोल यानी ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, नेपाल के दो प्रमुख नदियों का नाम लिखना है, या तो अथवा में साक्षरता दर से आप क्या समझते हैं इसके बारे में आपको बताना है। उसी तरह से 9 नंबर का आतंकवाद से आप क्या समझते हैं, आपदा प्रबंधन में है, या अम्लीय वर्षा के दो दुष्प्रभाव को लिखना है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर उत्तर यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जो कि 5 नंबर यहाँ से एक क्वेश्चन के लिए मिलने वाले हैं, ठीक है। 4 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, सॉरी यहाँ पर 4 क्वेश्चन है, यानी कि 4 नंबर है और 4 क्वेश्चन का अटेम्प्ट करना है, यानी 16 मार्क्स यहाँ से आपको मिलने वाला है बाबू। तो देखिए इतिहास से क्वेश्चन क्या है, हिटलर की विदेशी नीति पर प्रकाश आपको डालना है, या फिर अथवा में प्रथम विश्व युद्ध का परिणाम हुए हैं इसके बारे में क्या परिणाम हुए इसके बारे में लिखना है। फिर हम लोग राजनीतिक विज्ञान में देखेंगे संवैधानिक उपचारों पर प्रकाश डालना है, या अथवा में भारत की न्यायपालिका के स्वरूप वर्णन करना है, बिहार में अर्थव्यवस्था कृषि की भूमिका को विवेचना करना है बाबू, ठीक है। या आप 16 नंबर देख लीजिए, बिहार के खाद्यान्न फसल के उसके प्रकार को वर्णन करना है, भूटान के आर्थिक संसाधनों का वर्णन करना है। यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर सारा क्वेश्चन लिखना है, ठीक है। इसका आंसर कहाँ पे मिलेगा, तो चलिए सबसे पहले अपने फोन में गूगल ब्राउजर को ओपन करिए और टाइप कर लीजिए आप गूगल पे Justwell Education या नालंदा हेल्प। तो चलिए हम लोग नालंदा हेल्प टाइप कर लिए हैं, तो देख लीजिए ऊपर में इस तरह का लिंक दिखेगा, तो इस वाले लिंक पर आप लोग को क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर सारा Subjective का आंसर की आपको मिलने वाला है बाबू, ठीक है। यहाँ पर देखिए आंसर की का फिर यहाँ पर सेक्शन दिखेगा, आंसर की पर क्लिक कर लीजिए, यहाँ पर 3 डॉट होगा लाइन इस तरह का, इस पर क्लिक करिएगा ना तो आंसर की दिख जाएगा। आंसर की पर क्लिक करना है, ठीक है।
जैसे आप लोग आंसर की पर क्लिक करेंगे सीधा यहाँ पर देखेंगे Bihar board ninth second terminal exam November 2024 all subject question paper download, इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे अब सीधा आपको नीचे आ जाना है बाबू। जैसे आप लोग और नीचे आते हैं तो सब कुछ यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर हिंदी का था प्रश्न, ठीक है, इसके बाद Subjective हिंदी का है, फिर संस्कृत का आपको देखने को मिल जाएगा, फिर साइंस का मिल जाएगा, फिर आपको चलना है Social Science में, ठीक है। देख सकते हैं ये साइंस का पेपर है। फिर नीचे जैसे आप लोग और, और आएंगे तो Social Science का देखने को मिलेगा, class 9th social science answer की, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका आंसर की है बाबू, सारा ऑब्जेक्टिव का आंसर की बिल्कुल 100% रियल है, ठीक है, ओरिजिनल है। देख सकते हैं Subjective क्वेश्चन यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, नहीं होता तो चलिए इसका पूरा हम लोग Subjective क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा, नाजीवाद क्या था, ठीक है। तो लिखना है बाबू कि नाजीवाद एक राजनीतिक और सामाजिक आदर्श था जो 1920 में और 1930 में जर्मनी के उत्पन्न हुआ। यह आदर्श एडोल्फ हिटलर और नाजी पार्टी द्वारा यानी कि प्रचारित किया गया था। नाजीवाद में जातिवाद, फासीवाद और तानाशाही पर जोर दिया गया है। यह यहूदी विरोधी, ठीक है, विचारधारा को बढ़ावा देता है। इस तरह से आप लोग लिख दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध वार यानी कि के उत्तरदायी कौन थे, आपको लिखना है, इसका कारण लिखना है दो, ठीक है। तो लिखना है प्रथम विश्व युद्ध का उत्तरदायी के दो प्रमुख कारण राष्ट्रीय राष्ट्रीयवाद, ठीक है, इसमें विभिन्न देशों में राष्ट्रीय का उभार और समाजवादी का प्रतिस्पर्धा तनाव विवादों में बढ़ता यानी कि विवादों में बढ़ाया, खासकर यूरोप में, ठीक है। संघर्ष और संघनिया इसका दूसरा है, यूरोप शक्तियों के बीच संगठन और संघनिया जैसे ट्रिपल एजेंट, ट्रिपल अलायंस युद्ध को फैलने में मदद की, जिससे युद्ध का वैस यानी कि वैस-, वैश्विक संघर्ष में बदल गया, ठीक है। इस तरह से लिख देना है। तीसरा का है, तीसरा क्या पूछा है, मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं बाबू, ठीक है। तो लिखना है मौलिक अधिकार वे अधिकार है जो प्रत्येक व्यक्ति को जन्म से स्वाभाविक रूप से प्राप्त होते हैं, जिन्होंने संविधान द्वारा सुरक्षित किया जाता है कि भारत में ये अधिकार भारतीय संविधान के भाग थ्री में दिए गए हैं और इनमें जीवन और स्वतंत्र समानता, धर्म स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता, स्वतंत्र आज़ादी, ठीक है, शामिल हैं। अधिकार व्यक्ति का स्वतंत्र का गरिमा की रक्षा भी करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन का हमने जवाब दिया है, बफर स्टॉक से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो लिखना आंसर में बफर स्टॉक वह अतिरिक्त आपूर्ति है जो सरकार अवश्य वस्तुएं जैसे खाद्यान्न भंडार भंडारण करती है ताकि संकट या आपातकालीन स्थिति में कीमतों की नियंत्रित किया जा सके और आपूर्ति सुनिश्चित किया जा सके। भंडारण अनियमित परिस्थितियों में बाजार में स्थिरता बनाए रखने के लिए किया जाता है, ठीक है। इस तरह से लिख दीजिएगा, यानी कि बफर स्टॉक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नेपाल के दो प्रमुख नदियों का नाम लिखना है। पहला यानी कि सप्तकोशी, दूसरा नदी यानी कि गंडकनी नदी, ठीक है, गं, नदी गन यानी कि गंडकी नदी। और यहाँ पर आपको दो को बता दिए, ठीक है। चलिए अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आप लोग देख लीजिए बाबू। ग्यारह नंबर क्वेश्चन करा है, हिटलर की विदेशी नीति पर प्रकाश डालना है, ठीक है। तो लिखना है हिटलर का विदेशी मुख्य रूप से जर्मनी को वैश्वीकरण महाशक्ति बनाना था। इसके अंतर्गत पहला पॉइंट देना है यहाँ पर लेवेशरम, ठीक है। हिटलर ने पूर्वी यूरोप में अतिरिक्त भूभाग हासिल करने की योजना बनाई ताकि जर्मनी के लिए अधिक संसाधन और बस्तियां मिल सके, ठीक है, यहाँ से लिख देना है। अब यहाँ पर है दूसरा सैन्यीकरण और युद्ध। हिटलर ने जर्मनी का सैन्यीकरण किया और उन्नीस सौ उनचालीस में पोलैंड पर आक्रमण कर द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत की, ठीक है, इस तरह से लिख दीजिएगा। तेरह नंबर का है संवैधानिक उपचारों पर प्रकाश डालना बाबू, ठीक है। तो लिखना संवैधानिक उपचारों वे, वे उपाय हैं जो भारतीय संविधान में नागरिकों को उनके मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए प्रदान किए जाते हैं। ये उपचार उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय से प्राप्त किए जा सकते हैं। ये प्रमुख उपचारों को हैबियस कॉर्पस यानी कि मैडम्स, प्रोहिबिशन, कोवो वारेटो और कोवो वारेटो शामिल है, जो नागरिकों को उनके अधिकारों का उल्लंघन होने पर न्याय दिलाने में मदद करते हैं, ठीक है, इस तरह से लिख दीजिएगा। अगला पंद्रह नंबर का हमने जवाब दिया, बिहार के अर्थव्यवस्था कृषि की भूमिका का विवेचना करना है, ठीक है। तो लिखना है बिहार की अर्थव्यवस्था में कृषि की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। राज्य की सभी अधिकांश जनसंख्या कृषि पर निर्भर है और यह राज्य में कुल उत्पादन का एक बड़ा हिस्सा है। बिहार में प्रमुख कृषि उत्पादकों में चावल, मक्का, गन्ना, दलहन शामिल है, जो कृषि क्षेत्र में रोजगार और आय स्रोत है। कृषि बिहार की ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत प्रदान करती है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर लिख देना है। और यहाँ पर व्हाट्सएप ग्रुप है तो इसमें आपको जुड़ जाना है बाबू। नीचे आना है, यहाँ पर Subjective क्वेश्चन है, यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से व्हाट्सएप ग्रुप है, यहाँ से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड नहीं होता है तो यहाँ पर क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं आप लोग आकर यहाँ से सारा पेपर को आप लोग।